नमस्ते दोस्तों, welcome back to VUSport. ये प्रीव्यू है बिग बैश लीग के थर्टींथ मैच का जो खेला जाएगा होबार्ट हरिकेन्स और मेलबर्न रेनेगेड्स के बीच में। सैटरडे को डबल हेडर है। ये प्रीव्यू है सेकंड मैच का। फर्स्ट गेम का प्रीव्यू ऑलरेडी लाइव हो चुका है। बात करें अब हरिकेन्स की तो अभी तक एक भी गेम नहीं जीती है इस सीजन में। सिडनी सिक्सर्स से छह विकेट से हार कर आ रही हैं एंड उसके बाद पर्थ स्कॉचर्स से हारी नौ विकेट से। क्रिस जॉर्डन ने सबसे अच्छा खेला था उस मैच में हरिकेन्स के लिए। इस वक्त है सेकंड लास्ट पोजीशन पे पॉइंट्स टेबल में। रेनेगेड्स की अगर बात करूँ तो वो भी एक भी मैच नहीं जीत पाई हैं। सिडनी सिक्सर्स से पहले हारी आठ रन से, फिर उसके बाद सेकंड गेम उनका कॉल ऑफ हो गया था एंड इसके बाद फिर से हार कर आ रही हैं ब्रिस्बेन हीट से छह विकेट से। तो ये है इस वक्त फिफ्थ पोजीशन पर पॉइंट्स टेबल में। अगर मैं हेड टू हेड की बात करूँ तो रेनेगेड्स ने आठ मैचेस जीते हैं, वहीं हरिकेन्स ने जीते हैं नौ मैचेस।
ये लोएस्ट कमीशन के फर्जी दावे बहुत जगह सुने होंगे, है ना? पर कभी इंडिया के फैंटेसी स्पोर्ट्स का असली अखाड़ा देखा है? वहां पे टीम बनाई है? आओ खेलो Fantasy Akhada पर, खुद देखो लोएस्ट कमीशन और हाईएस्ट अर्निंग क्या होती है। जल्दी Fantasy Akhada app download करो और जीतो।
बात करते हैं दोस्तों प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन की, तो पहले देखते हैं होबार्ट हरिकेन्स का प्लेइंग इलेवन। तो यहाँ पे खेलते हुए आपको देखने चाहिए Caleb Jewell, Ben McDermott, Sam Hain, Tim David, Corey Anderson, Nikhil Chaudhary, Matthew Wade, Chris Jordan, Patrick Dooley, Nathan Ellis और राइली मेरेडिथ। स्क्वाड में राइली मेरेडिथ और मैथ्यू वेड का नाम अनाउंस किया गया है, तो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि ये वाला गेम वापस से खेलते हुए दिखेंगे आफ्टर इंजरी। अब अगर मैं बात करूं इनके लास्ट मैच की परफॉर्मेंस की, जो ये खेल कर आ रहे हैं पर्थ स्कॉचर्स के साथ, जहां पे ये हारे नौ विकेट से, उसमें बैटिंग से सबसे ज्यादा रन क्रिस जॉर्डन ने बनाए। उन्होंने बनाए 59 रन केवल 20 बॉल्स में। Next best was Nikhil Chaudhary जो 40 रन बनाकर आ रहे हैं। विकेट्स की बात करें तो केवल एक ही विकेट निकाल पाई थी होबार्ट हरिकेन्स पर्थ स्कॉचर्स की, जो कि क्रिस जॉर्डन ने ली थी। अब देखते हैं मेलबर्न रेनेगेड्स का प्लेइंग इलेवन। तो यहाँ पे खेलते हुए देखना चाहिए क्विंटन डीकॉक, इनके wicket keeper, Joe Clarke, Jake Fraser McGurk, Nic Maddinson इनके captain, Aaron Finch, Jonathan Wells, Will Sutherland, Tom Rogers, Kane Richardson, Adam Zampa, Mujeeb ur Rahman. अब इनके अगर मैं लास्ट गेम की बात करूँ तो इनकी साइड से सबसे ज़्यादा रन यहाँ पे बनाए हैं जेक फ्रेजर मैकगर्क ने, जो कि 55 रन बनाकर आ रहे हैं। नेक्स्ट बेस्ट जोनाथन वेल्स हैं जिन्होंने बनाए थे 34 not out. अगर इनकी विकेट्स की मैं बात करूँ तो सबसे ज़्यादा विकेट्स इनके निकाले थे मुजीबुर रहमान ने, दो विकेट्स निकाल कर आ रहे हैं। एंड इसके अलावा केन रिचर्डसन और एडम जैम्पा ने भी एक एक विकेट निकाली थी। अब बात करेंगे दोस्तों वेन्यू की। तो अगर वेन्यू की बात करें तो ये गेम खेला जाएगा ब्लंडस्टोन एरिना होबार्ट में, जहाँ पे average first inning score last four games की मैं बात करूँ जो 2023 में खेले गए हैं, रहा है 156 रन का। टीम बैटिंग सेकंड का डोमिनेंस रहा है। ये लास्ट चार जो गेम्स है उसमें से तीन बारी जिस टीम ने पहले बॉलिंग ली है वो जीती है, तो हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि टॉस के बाद टीम्स पहले बॉलिंग करना चाहेंगी। पेस वर्सेस स्पिन की बात करें तो आउटराइटली डोमिनेट किया है पेसर्स ने, यहाँ पे 39 विकेट्स निकाली हैं लास्ट फोर गेम्स में, स्पिनर्स ने केवल 10 विकेट्स निकाली हैं।
एग्जैक्ट पिच रिपोर्ट कंडीशंस आपको मिल जाएंगे हमारे टेलीग्राम चैनल पे और व्हाट्सएप चैनल पे, इंक्लूडिंग इस गेम का इनसाइट एंड बाकी सारे बड़े गेम्स का इनसाइट और जीएल कैप्टनसी पिक्स भी, तो ज्वाइन कर लेना, लिंक है डिस्क्रिप्शन में। अब चलते हैं दोस्तों रिकॉर्ड्स इन टी ट्वेंटीज़ की तरफ इस साल के। तो पहले देखते हैं होबार्ट हरिकेन्स के बैटर्स का रिकॉर्ड। तो यहाँ टिम डेविड ने बनाया है सबसे ज़्यादा रन, 32 की एवरेज से 1152 रन बना चुके हैं 54 इनिंग्स में। मैथ्यू वेड ने बनाया है 853 रन 36 इनिंग्स में। बेन मैकडर्मट बना चुके हैं 848 रन 34 इनिंग्स में, 8 बारी हाफ सेंचुरी ये लगा चुके हैं। सैम हेन ने बनाया है 53 की एवरेज से 797 ऑलमोस्ट 800 रन बना चुके हैं 26 इनिंग्स में, 7 बारी हाफ सेंचुरी ये भी लगा चुके हैं। इनके बॉलर्स की बात करें तो नेथन एलिस ने निकाली है सबसे ज़्यादा विकेट्स, 63 विकेट्स निकाली है 50 इनिंग्स में, स्ट्राइक रेट रहा है 17.2 का। क्रिस जॉर्डन ने निकाली है 51 विकेट्स 43 इनिंग्स में 17.6 की स्ट्राइक रेट से। हैटजोग्लू निकाल चुके हैं 26 विकेट्स, राइली मेरेडिथ ने 20 विकेट्स निकाली हैं अगेन 17 की स्ट्राइक रेट से। पैट्रिक डूली की मैं बात करूं तो ये भी 14 विकेट्स निकाल चुके हैं 12 इनिंग्स में। मेलबर्न रेनेगेड्स के बैटर्स में जो क्लार्क ने बनाए हैं सबसे ज़्यादा रन, 912 रन बना चुके हैं, 8 बारी हाफ सेंचुरी इस साल लगा चुके हैं टी ट्वेंटीज़ में। क्विंटन डीकॉक ने 34 की एवरेज से बनाए हैं 799 रन, 800 रन ऑलमोस्ट बना दिए हैं 24 इनिंग्स में, एक सेंचुरी भी ये लगा चुके हैं। जॉर्डन कॉक्स ने बनाए हैं 527 रन 26 इनिंग्स में, वहीं एरन फिंच बना चुके हैं 420 run in 19 innings. Will Sutherland की बात करूं तो 32 की एवरेज से इन्होंने बनाया है 321 रन 15 इनिंग्स में। मेलबर्न रेनेगेड्स के बॉलर्स की साइड से एडम जैम्पा ने सबसे ज़्यादा विकेट्स ली हैं, 44 विकेट्स ली हैं, ब्रिलियंट 16 की स्ट्राइक रेट से 30 इनिंग्स में। मुजीबुर रहमान 28 विकेट्स ले चुके हैं। केन रिचर्डसन ने भी 27 विकेट्स ली हैं 23 इनिंग्स में, ऑलमोस्ट 17 की स्ट्राइक रेट से। टॉम रॉजर्स की बात करूँ तो 19 विकेट्स ले चुके हैं 15 इनिंग्स में। अब दोस्तों बेस टीम में जाने से पहले हॉलीडे सीजन आ गया है एंड VUSport भी आपके लिए लेकर आया है एक धमाकेदार क्रिसमस का ऑफर। जो हमारा एनुअल सब्सक्रिप्शन प्लान है वो अब आपको मिल जाएगा 199 रुपीज़ में। आज से लॉन्च हो गया ये प्लान एंड इसमें आपको साल भर के क्रिकेट और फुटबॉल के जितने भी मैचेस हैं, अनलिमिटेड मैचेस के फैंटेसी 11 का हो जाएगा एक्सेस। आप हर एक मैच का फैंटेसी 11 देख सकते हो। तो पहले ये था 7999 रुपीज़ का, इस वक्त आपको मिलेगा 199 रुपीज़ में, तो आप सेव कर सकते हो पूरे 6000 रुपीज़। एंड याद रखना ये एक लिमिटेड ऑफर है, ये रहेगा नेक्स्ट 7 डेज तक ही, तो जल्दी से कर लो अवेल ये ऑफर। VUSport app download नहीं करिए तो कर लो जल्दी से और ये ऑफर ले लो। अब हम चलेंगे दोस्तों बेस टीम पर। तो यहाँ पे विकेट कीपिंग सेक्शन में हमारी पहली पिक रहेगी मेलबर्न रेनेगेड्स से क्विंटन डीकॉक। डेब्यू इतना अच्छा स्टार्ट नहीं हुआ है बिग बैश लीग का, स्कॉचर्स के अगेंस्ट बैटिंग नहीं करने का मौका मिला as the game was called off and दूसरी इनिंग्स में हीट के अगेंस्ट आउट हो गए डक पर ही। बट हमने इनका वर्ल्ड कप में फॉर्म देखा है, हमने इनका अबू धाबी टी टेन में भी फॉर्म देखा है, तो टीम होप करेगी कि अपने एक्सप्लोजिव बेस्ट में वापस से ये आ जाए। इनका मैचअप देखोगे वर्सेस बॉलर टाइप, तो लेग स्पिनर्स के अगेंस्ट इनको स्ट्रगल रही है, बट हमारे प्रोबेबल 11 में इस वक्त दूसरी टीम से कोई लेग स्पिनर फिट नहीं होते हैं। हाँ, अगर हैटजोग्लू खेलते हुए दिखते हैं तो वो इन्हें ज़रूर परेशान कर सकते हैं।
नेक्स्ट जो हम लेके जाएंगे विकेट कीपिंग सेक्शन में वो होंगे होबार्ट हरिकेन से बेन मैकडर्मट। सिक्सर्स के अगेंस्ट ग्यारह रन बनाए एंड स्कॉचर्स के अगेंस्ट केवल चार रन ही बना पाए। तो टूर्नामेंट इतना अच्छा स्टार्ट नहीं हुआ है, बट काफ़ी बड़े प्लेयर माने जाते हैं होबार्ट हरिकेन्स के लिए ये। And this game might just be the game जहाँ पे इनकी फॉर्म वापस आ जाए, क्योंकि आप इनका हेड टू हेड रिकॉर्ड देखोगे तो बहुत ही exceptional head to head record है। बैटिंग फर्स्ट आप देख सकते हो ऑलमोस्ट 64 की एवरेज से 319 रन बनाए हैं सेवन इनिंग्स में, एक सेंचुरी लगा चुके हैं। बैटिंग सेकंड भी एक सेंचुरी लगा चुके हैं, 127 की एवरेज से बनाए हैं 255 रन। बहुत पसंद करते हैं ये रेनेगेड्स के अगेंस्ट खेलना। वेन्यू रिकॉर्ड भी इनका बहुत अच्छा है, 29 इनिंग्स में 901 रन बना चुके हैं ऑलमोस्ट 38 की एवरेज से। एक सेंचुरी इस वेन्यू पे भी लगा चुके हैं, छह बारी हाफ सेंचुरी। तो इस गेम में हम डेफिनेटली बैक करेंगे बेन मैकडर्मट को। तीसरी पिक भी हम यहाँ पे लेके जाएंगे मैथ्यू वेड। जैसे कि मैंने बताया इस मैच में मोस्टली खेलते हुए दिखने चाहिए। ओपन करेंगे जैसे पहले मैच में हमने देखो ओपन करते हुए इन्हें ग्यारह रन ही बना पाए थे उस मैच में। प्लस आपको विकेट कीपिंग से भी पॉइंट्स दिलाएंगे। यहाँ पे ओपन करते हुए हम एक्सपेक्ट करेंगे एक एक्सप्लोसिव पारी ये खेल कर जाएंगे। इनका मैचअप अगर आप देखोगे versus bowler type in T twenties इस साल, तो आप देख सकते हो लेग स्पिनर्स के अगेंस्ट थोड़ी सी स्ट्रगल रही है, अट्ठारह इनिंग्स में आउट हुए हैं चार बारी, तो जैम्पा से थोड़ा सा बच के रहना पड़ेगा। इसके अलावा लेफ्ट आर्म पेसर्स में भी इक्कीस इनिंग्स में छह बारी आउट हुए हैं, बट अगेन दूसरी टीम के हमारे प्रॉबेबल इलेवन में कोई लेफ्ट आर्म पेसर इस वक्त फिट नहीं हो रहा है। बैटिंग सेक्शन में अब चलते हैं तो पहली पिक रहेगी यहाँ पे मेलबर्न रेनेगेड्स के Jake Fraser McGurk. Stand out batter रहे हैं इस टीम के लिए। लास्ट दो मैचेस में अगर आप देखोगे तो 48 रन बनाए हैं सिक्सर्स के अगेंस्ट, 55 बनाकर आ रहे हैं ब्रिस्बेन हीट के अगेंस्ट। ऐसा लग रहा है कि ये अलग ही पिच पे कुछ बैटिंग कर रहे हैं compare to the rest of his teammates, क्योंकि अलग ही कुछ खेल रहे हैं पिछले दोनों मैचेस में हमने देखा। जिनको रिस्क लेना पसंद है वो इनको डेफिनेटली कैप्टनसी पिक बना सकते हैं। जीएल के लिए भी एक अच्छी कैप्टनसी पिक ये बन सकते हैं। दो दूसरे बैटर हम लेके जाएंगे वो हो गए होबार्ट हरिकेन्स के टिम डेविड। पहले दो मैचेस में कुछ कर नहीं पाए, नंबर चार पे ऑल्दो इन्हें बैटिंग करने का मौका मिल रहा है, बट अनफॉर्चुनेटली अभी तक कुछ किया नहीं है इन्होंने। But this is a perfect venue for him. अगर आप उनका वेन्यू रिकॉर्ड देखोगे तो यहाँ पे बैटिंग फर्स्ट 42 की एवरेज से इन्होंने बनाए हैं 126 रन एंड बैटिंग सेकंड भी अच्छी एवरेज से बनाए हैं 189 रन। तो this can be the perfect venue for him जहाँ पे ये थिंग्स को टर्न अराउंड कर सकते हैं। तीसरे जो हम बैटर लेके जाएंगे बेस टीम में वो होंगे होबार्ट हरिकेन से ही केलेब जुएल। ओपन करते हैं होबार्ट हरिकेन्स के लिए, 42 रन बनाए इन्होंने सिक्सर्स के अगेंस्ट एंड स्कॉचर्स के अगेंस्ट 12 रन की पारी खेली इन्होंने। लय में तो दिख रहे हैं, जैसे हमने ऊपर बोला कि मैकडर्मट और वेड दोनों ही कुछ इतना खास नहीं कर रहे हैं इस वक्त, तो टीम होप करेगी कि केलेब जुएल अपने इस मोमेंटम को बरकरार रखें एंड आगे जाके और भी बड़ी पारी ये खेलें। तो ये तीन बैटर्स फिलहाल हम लेके जाएंगे अपनी बेस टीम में। ऑलराउंडर सेक्शन की बात करें तो पहली पिक हो जाती है क्रिस जॉर्डन मेलबर्न रेनेगेड्स के। लास्ट गेम में स्कॉचर्स के अगेंस्ट एक विकेट निकाल कर आ रहे हैं और एक ब्लाइंडर 50 भी बनाकर आ रहे हैं। इन्होंने बनाए केवल 20 बॉल्स में वो रन, और वो भी सबसे बेस्ट बॉलिंग लाइनअप के अगेंस्ट, पर्थ स्कॉचर्स के अगेंस्ट बनाए और उन्हीं के घर में बनाए, पर्थ में ही बनाए उन्होंने ये रन। तो बैटिंग से काफ़ी कॉन्फिडेंस मिला होगा, प्लस बॉलिंग से तो हमें पता है कि ये वैल्यू प्रोवाइड करते ही करते हैं। एक सेफ कैप्टनसी पिक बन जाते हैं ये इस गेम में। आप इनका हेड टू हेड रिकॉर्ड देखोगे तो वो भी अच्छा है, पांच इनिंग्स में सात विकेट ये निकाल चुके हैं। स्ट्राइक रेट रहा है 17 का होबार्ट हरिकेन्स के अगेंस्ट।
दूसरी जो हम पिक लेके जाएंगे ऑलराउंडर सेक्शन में वो होगी मेलबर्न रेनेगेड्स के विल सदरलैंड। हमने सीजन में देखा है कि ऑलराउंडर्स काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दे रहे हैं, फिर चाहे वो पॉल वॉल्टर हो, जेमी ओवरटन हो, एंड सदरलैंड को भी हम उसी कैटेगरी में फिट करेंगे। लास्ट गेम में हीट के अगेंस्ट 12 रन इन्होंने बनाए और 3 ओवर्स भी उन्होंने डाले, एंड इसके अलावा सिक्सर्स के अगेंस्ट 50 स्कोर कर कर आ रहे हैं, 2 विकेट्स भी लिए इन्होंने। स्कॉचर्स के अगेंस्ट भी एक विकेट ली थी बट वो गेम कॉल ऑफ हो गया था। तो अगेन अच्छे लय में ये भी दिख रहे हैं both batting and bowling wise, and आपको दोनों से कंट्रीब्यूट करके दे सकते हैं। डिफरेंशियल कैप्टनसी पिक डेफिनेटली रहेंगे इस गेम में विल सदरलैंड। बॉलिंग सेक्शन की अब बात करते हैं तो पहली डिफॉल्ट पिक रहती है एडम जैम्पा मेलबर्न रेनेगेड्स के। सिक्सर्स के अगेंस्ट 2 विकेट्स ली, लास्ट मैच में 1 विकेट लेकर आ रहे हैं। प्रीमियर बॉलर है मेलबर्न रेनेगेड्स के लिए, एंड अगर ये चाहते हैं कि होबार्ट हरिकेन्स ज़्यादा बड़ा स्कोर ना खड़ा कर पाए तो एडम जैम्पा पर काफ़ी कुछ डिपेंड करता है। मिडिल ओवर्स में विकेट्स निकालना बहुत ज़रूरी हो जाता है बाय एडम जैम्पा। अगेन एक अच्छी डिफरेंशियल कैप्टनसी पिक रहेंगे इस गेम में। इनके आप होबार्ट हरिकेन्स के बैटर्स का अगर मैचअप देखोगे वर्सेस लेग ब्रेक इस साल, तो मैथ्यू वेड 18 इनिंग्स में से 4 बारी आउट हुए हैं, टिम डेविड भी 27 इनिंग्स में से 7 बारी आउट हो चुके हैं। दोनों को ही थोड़ी सी डिफिकल्टी हुई है लेग ब्रेक बॉलिंग पे, तो इन दोनों को ट्रबल करते हुए दिख सकते हैं एडम जैम्पा। इसके अलावा बेन मैकडर्मट का मैचअप की मैं बात करूँ तो 7 इनिंग्स में 2 बारी उन्हें भी आउट किया है, एवरेज है 21.5 का। दूसरे बॉलर जो हम लेके जाएंगे वो होंगे होबार्ट हरिकेन से राइली मेरेडिथ। मैंने बताया लास्ट गेम मिस किया था इंजरी की वजह से, बट एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि इस मैच में फील्ड लेते हुए दिखेंगे ये। एक्सप्रेस पेस के लिए अपने जाने जाते हैं, must have pick again in bowling section अगर खेलते हुए दिखते हैं तो। Head to head record brilliant है, 9 इनिंग्स में 15 विकेट्स इन्होंने निकाली हैं मेलबर्न रेनेगेड्स के अगेंस्ट। वेन्यू रिकॉर्ड भी एक्सेप्शनल है, 21 इनिंग्स में 30 विकेट्स ले चुके हैं, 16 की भी कम स्ट्राइक रेट से। मैचअप वर्सेस मेलबर्न रेनेगेड्स के बैटर्स की मैं बात करूं तो यहाँ पे परेशान किया है एरन फिंच को, 7 इनिंग्स में से 2 बारी उनकी विकेट ली है। जॉनथन वेल्स की भी 7 इनिंग्स में से 2 बारी विकेट ले चुके हैं। विल सदरलैंड को भी 2 इनिंग्स में से 1 बारी आउट कर चुके हैं। अगेन मस्ट हैव पिक जैसे मैंने बताया बॉलिंग सेक्शन में राइली मेरेडिथ। तो दोस्तों ये बन गई हमारी बेस टीम, जहां विकेट कीपिंग सेक्शन में हम लेकर जाएंगे मैथ्यू वेड को, बेन मैकडर्मट को, क्विंटन डीकॉक को। बैटिंग सेक्शन में जेक फ्रेजर मैगर्क, टिम डेविड और हम लेके जाएंगे केलेब जूल को। ऑलराउंडर सेक्शन में क्रिस जॉर्डन हो गए, विल सदरलैंड हो गए। बॉलिंग सेक्शन में एडम जैम्पा और राइली मेरेडिथ। अब सिनेरियो वाइज टीम बनाने से पहले अगेन आपको बता दूं कि ये जो टीम हमने बनाई है वो हमने बनाई है Fantasy Akhada पर, जो कि है इस वीडियो के स्पॉन्सर्स। एंड वहाँ पे आपको मौका है एक फ़ोन जीतने का बिग बैश लीग के हर एक मैच में। आपको उनका मेगा कॉन्टेस्ट ज्वाइन करना है, 20 या 20 से ऊपर टीम्स बनानी है उस मेगा कॉन्टेस्ट में, एंड आप एक लकी विनर हो सकते हो जो एक फ़ोन जीत सकता है हर एक बीबीएल के मैच में। कर लो Fantasy Akhada डाउनलोड जल्दी से, लिंक आपको मिल जाएगा पिन कमेंट में, डिस्क्रिप्शन में, ऐप स्टोर पे भी जाकर सर्च कर सकते हो। एंड इसके अलावा अगर आप हमारा रेफरल कोड VUSport यूज़ करोगे तो आपको और भी कई सारे ऑफर्स वहाँ पे मिलेंगे। अब अगर सिनेरियो वाइज टीम बनाने की बात आती है तो अगर होबार्ट हरिकेन्स पहले बॉलिंग कर रही है तो हम यहाँ पे एक एक्स्ट्रा बॉलर को लेकर जाएंगे होबार्ट हरिकेन्स की साइड से, जो कि होंगे नेथन एलिस। बॉलिंग फर्स्ट करते हुए काफ़ी अच्छी डिफरेंशियल कैप्टनसी पिक भी रहेंगे ये, डेथ में बॉलिंग डालते हुए आपको दिखेंगे। एंड यहाँ पे आप वेन्यू रिकॉर्ड में देख सकते हो कि बॉलिंग फर्स्ट ही क्या कमाल किया है इन्होंने। 14 इनिंग्स में 24 विकेट्स निकाली हैं, 14 से भी कम स्ट्राइक रेट से। हेड टू हेड रिकॉर्ड भी अच्छा है, 7 इनिंग्स में 6 विकेट्स निकाली हैं इन्होंने मेलबर्न रेनेगेड्स के अगेंस्ट। बॉलिंग फर्स्ट एक बहुत ही बेहतरीन पिक रहेंगे।
Seven is to four format में तो ये बनेगी हमारी टीम। अगर होबार्ट हरिकेन्स पहले बॉलिंग कर रही है तो विकेट कीपिंग सेक्शन में हम सेम जाएंगे बेन मैकडर्मट के साथ, क्विंटन डीकॉक के साथ और मैथ्यू वेड के साथ। बैटिंग सेक्शन भी हमारा सेम रहेगा with Jake Fraser McGurk, Tim David और हम जाएंगे तीसरे केलेब जुअल के साथ। ऑलराउंडर सेक्शन में हम जाएंगे विल सदरलैंड के साथ और क्रिस जॉर्डन के साथ। बॉलिंग सेक्शन में along with Adam Zampa, Riley Meredith और यहाँ हम लेके जाएंगे नेथन एलिस को। अब अगर मेलबर्न रेनेगेड्स पहले बॉलिंग कर रही है तो हम उनके एक एक्स्ट्रा बॉलर को लेके जाएंगे केन रिचर्डसन के रूप में। जैसे नेथन एलिस टफ ओवर्स करते हैं दूसरी टीम के लिए, वैसे केन रिचर्डसन वो टफ ओवर्स करते हुए दिखते हैं। एंड इनकी विकेट टेकिंग फॉर्म इतनी अभी नहीं चल रही है, बट बॉलिंग फर्स्ट आप इनको डेफिनेटली अपनी टीम में ले सकते हो। एंड यही इनके नंबर्स भी सजेस्ट करते हैं। अगर आप यहाँ इनका हेड टू हेड रिकॉर्ड देखोगे तो बॉलिंग फर्स्ट आप देखो सात इनिंग्स में नौ विकेट्स ली हैं, बॉलिंग सेकंड तीन इनिंग्स में तीन विकेट्स ली हैं। एंड वेन्यू रिकॉर्ड भी अगर आप देखोगे तो बॉलिंग फर्स्ट छह इनिंग्स में नौ विकेट्स निकाल चुके हैं फोर्टीन पॉइंट टू की स्ट्राइक रेट से, जो कि सेकंड इनिंग्स में तीन इनिंग्स में तीन ही विकेट्स इन्होंने निकाली हैं। तो नंबर सजेस्ट कर रहे हैं बॉलिंग फर्स्ट एक बहुत ही अच्छी पिक बन जाएंगे ये बॉलिंग सेक्शन में। तो ये बनेगी हमारी team seven is to four format में। जब मेलबर्न रेनेगेड्स पहले बॉलिंग कर रही है तो विकेट कीपिंग सेक्शन में हम जाएंगे Ben McDermott, Quinton de Kock और मैथ्यू वेड के साथ ही। बैटिंग सेक्शन में हम जाएंगे केलेब जुअल के साथ, टिम डेविड के साथ और हम जाएंगे जेक फ्रेजर मैकगर्क के साथ। ऑलराउंडर सेक्शन की बात करूँ तो विल सदरलैंड के साथ हम जाएंगे और हम जाएंगे क्रिस जॉर्डन के साथ। एंड बॉलिंग में हम एडम जैम्पा, राइली मेरेडिथ के साथ साथ लेके जाएंगे केन रिचर्डसन को, क्योंकि वो पहले बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। अब अगर मैं टेन इस टू वन फॉर्मेट की बात करूँ यहाँ पे, तो हम यहाँ पे अगेन दो बैटर्स को ड्रॉप कर देंगे और वो दो जो एक्स्ट्रा स्लॉट्स हैं हम देंगे अपने बॉलर्स को। तो हम यहाँ पे विकेट कीपिंग सेक्शन में क्विंटन डीकॉक, बेन मैकडर्मट और मैथ्यू वेड के साथ ही जाएंगे। बैटिंग में हम केवल जेक फ्रेजर मैकगर्क को लेके जाएंगे, टिम डेविड को और केलेब जुएल को आप यहाँ ड्रॉप कर सकते हो टेन इस टू वन सिनेरियो में। ऑलराउंडर सेक्शन में जॉर्डन हो गए और हो गए हमारे विल सदरलैंड। बॉलिंग सेक्शन में अब हम यहाँ पे एडम जैम्पा और राइली मेरेडिथ के साथ साथ लेकर जाएंगे रिचर्डसन को भी और नेथन एलिस को भी। जिन दो पिक्स को हमने बॉलिंग फर्स्ट अलग अलग लिया है उन्हें आप टेन इस टू वन में दोनों को लेके जा सकते हो। फिफ्थ जो हमारा प्लेयर बचता है बॉलिंग सेक्शन में वो हम लेके जाएंगे मेलबर्न रेनेगेड्स के मुजीबुर रहमान को। लास्ट मैच में भी ये दो विकेट्स निकाल कर आ रहे हैं। एंड इनके हेड टू हेड रिकॉर्ड की अगर मैं बात करूँ तो बॉलिंग फर्स्ट आप देख सकते हो पांच इनिंग्स में नौ विकेट्स इन्होंने निकाली हैं होबार्ट हरिकेन्स के अगेंस्ट, एंड बॉलिंग सेकंड भी तीन विकेट्स ही निकाल चुके हैं। मोर ओवर वेन्यू पे भी तीन इनिंग्स में चार विकेट्स इन्होंने निकाली हैं। एंड मैथ्यू वेड को भी परेशान करते हुए दिखे हैं, तीन इनिंग्स में से दो बारी उनकी विकेट निकाली है। तो टेन इस टू वन में तो आप डेफिनेटली मुजीबुर रहमान को आप अपनी टीम में रख सकते हो। सेवन इस टू फोर में आपके लिए डिफिकल्ट हो जाएगा क्योंकि आपको तीन बैटर्स वहाँ पे करने ही पड़ेंगे। अब दोस्तों अगर सेफ कैप्टनसी पिक्स की बात करूँ तो हम यहाँ पे जाएंगे क्विंटन डीकॉक के साथ और दूसरे होंगे क्रिस जॉर्डन के साथ। क्रिस जॉर्डन आपको दोनों बैटिंग बॉलिंग से कंट्रीब्यूशन देंगे और क्विंटन डीकॉक आपको विकेट कीपिंग से देंगे प्लस बैटिंग से देंगे। डिफरेंशियल कैप्टनसी पिक्स की अगर मैं बात करूँ तो हम जाएंगे नेथन एलिस के साथ बॉलिंग फर्स्ट स्पेशली और दूसरे होंगे एडम जैम्पा। तो दोस्तों ये था हमारा आज का प्रीव्यू। VUSport की ऐप डाउनलोड कर लेना, इसका फाइनल फैंटेसी कॉम्बिनेशन आपको मिलेगा हमारी ऐप पर ही दोनों फॉर्मेट्स में टॉस और लाइनअप आने के बाद। एंड इसके अलावा जैसे कि मैंने आपको बताया हमारा सब्सक्रिप्शन पास लॉन्च हो गया है बहुत ही मिनिमल प्राइसेस पे, तो वो भी अवेल कर लेना ऐप को डाउनलोड करके। मैं आपसे जल्द मिलूंगी नेक्स्ट फैंटेसी प्रीव्यू के साथ। Thank you so much.